प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे झाँसी की रानी। ये सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित एक बहुत ही अच्छी कविता है, वीर रस की कविता है। ये पढ़कर आपको अपने देश के लिए प्रेम की भावना जागेगी। तो आइए देखते हैं। झाँसी की रानी के बारे में तो सबने सुना होगा और इनका चित्र भी यहाँ पर दिख रहा है सबको। आइए हम इस कविता का अर्थ समझें। इस कविता की व्याख्या मैं कर रही हूँ, सभी ध्यान से समझेंगे। <clears throat> सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। तो यहाँ बोला गया है सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। भ्रुकुटी तानना यानी भौहें चढ़ाना, क्रोध करना। सिंहासन हिल उठे, ये उस समय की बात है जब अंग्रेजों का शासन हुआ करता था और हमारा जो भारत है वो गुलाम हुआ करता था। तो सभी लोग <clears throat> अंग्रेजों से, सभी राजवंश इतने त्रस्त हो गए थे, इतने क्रोधित हो गए थे कि उनकी भ्रुकुटियाँ तन गई थी, यानी कि वो क्रोध की ज्वाला से फूट रहे थे। उन्हें गुस्सा आ रहा था कि अंग्रेजों ने क्यों हमारे देश पर कब्जा कर रखा है। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। और भारत उस समय भारत को बूढ़ा क्यों कहा गया है? क्योंकि भारत जो है वो अत्याचार सहते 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 उस इतना लाचार हो गया था, इतना बूढ़ा महसूस कर रहा था। लेकिन सन सत्तावन में जब jhansi की रानी आई तब उन्होंने फिर से नई जवानी जगा दी। मतलब हमारे देश को फिर से ऐसा लगने लगा कि हाँ, हम आज़ादी ला सकते हैं। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। सभी को ये पता चल गया था कि हमें आज़ादी की क्या कीमत है और आज़ादी हमें किसी भी कीमत पर चाहिए। गुमी हुई आज़ादी इसलिए बोला है क्योंकि हमारी आज़ादी छिन गई थी, गुम गई थी। कहाँ पे? अंग्रेज़ों द्वारा। दूर फिरंगी, फिरंगी यहाँ पे जो एक शब्द है, फिरंगी यानी विदेशी। विदेश से कौन आए थे? अंग्रेज। तो अंग्रेज़ों को सबने दूर भगाने का सोचा था कि अपने देश से इनको भगाया जाए। मन में ठानना यानी ऐसा मन में विश्वास कर लिया था। चमक उठी सन सत्तावन में। यहाँ सत्तावन क्यों बोला है? 1857 की क्रांति सबने सुनी होगी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बहुत ही ज़्यादा बहुत इम्पोर्टेंट क्रांति है। वहीं से एक चिंगारी लगी थी, एक शुरुआत हुई थी जब हमारे देश की आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, मतलब वहाँ से ही शुरुआत हुई थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेले <clears throat> बुंदेले का मतलब है बुंदेल में रहने वाले लोग, ठीक है। बुंदेल एक क्षेत्र का नाम है। हर बोलो, हर बोलो यानी एक ऐसे लोग होते हैं जो ढपली बजाते रहते हैं, गाते बजाते रहते हैं, उनके मुंह से हमने ये कहानी सुनी थी। और खूब लड़ी मर्दानी, मर्दानी इसलिए बोला है उसको क्योंकि यह मर्द की तरह लड़ती थी। एक औरत होकर भी वह मर्द की तरह जोश रखती थी और लड़ती थी, और वह झांसी वाली रानी थी। आइए अब हम दूसरा पैराग्राफ पढ़ते हैं। <clears throat> कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। कानपुर के नाना, नाना यानी यहाँ पे नाना साहिब की बात की गई है। नाना साहिब का नाम भी आपने सुना होगा, वो भी एक स्वतंत्रता सेनानी थे। तो उन्होंने उन्हें अपनी मुँह बोली बहन बना लिया था और उन्हें प्यार से वो छबीली कहते थे लक्ष्मीबाई को। और जो लक्ष्मीबाई थी वो अपने पिता की अकेली संतान थी, एकमात्र संतान थी। वो नाना साहिब के साथ ही पढ़ती थी, उन्हीं के साथ खेलती थी और बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। जब बचपन का समय इसमें बताया गया है कि लक्ष्मीबाई के बचपन का समय कैसा था, उनका बचपन कैसा था। तो जैसे आप बचपन में सहेलियों के साथ खेलते हैं, वो सहेली नहीं बल्कि किसके साथ खेलती थी, बर्छी ढाल कृपाण कटारी, यानी कि शस्त्रों के साथ खेलती थी, औजारों के साथ खेलती थी, युद्ध के जो शस्त्र होते हैं उनके साथ वो खेलती थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उनको याद जवानी थी। और जैसे कि आप आजकल गाने याद करने लग जाते हैं, वैसे ही उनको शिवाजी यानी जो मराठा थे और जो बहुत वीर थे, जिनकी वीरता का कुछ हम कह नहीं सकते, बहुत ही ज़्यादा वीर थे वो। तो उनकी गाथाएं, उनकी कहानियाँ उनको मुँह बोल मतलब मुँह से याद थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। अब आगे पढ़ते हैं हम। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता का अवतार, देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। नकली युद्ध व्यूह की रचना, खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना, ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। अब ये बोला है कि लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता का अवतार। जैसे माता दुर्गा को आपने देखा होगा कि वो कैसे वीर थी और कैसे उन्होंने संहार किया था असुरों का।
तो उन्हीं की तरह देख मराठे पुलकित होते उनकी तलवारों के वार। जब वो तलवारों से वार करती थी, लड़ती थी, तो मराठे जो हैं वो लोग मराठों के साथ ही रहते थे उस समय, तो मराठे लोग उनको देख के पुलकित होते थे। पुलकित यानी खुश होते थे, बहुत अचंभित होते थे, खुश होते थे कि वाह कैसे तलवार चला रही है ये। उनकी तलवारबाजी बहुत अच्छी थी। नकली युद्ध व्यूह की रचना, मतलब अब युद्ध तो रोज़ होता नहीं है, लेकिन युद्ध की प्रैक्टिस के लिए वो एक नकली युद्ध व्यूह बनाती थी। एक ऐसा मैदान बनाया जाता था और सामने नकली के शत्रु लाए जाते थे, तो उन शत्रुओं के साथ वो लड़ने की प्रैक्टिस करती थी, अभ्यास करती थी। और खूब खेलना, खूब शिकार, सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, ये थे उनके प्रिय खिलवाड़। और खेलने में भी वो सिर्फ युद्ध की ही चीज़ें करती थी, जैसे सैन्य घेरना, कैसे हम सेना को घेरेंगे, कैसे दुर्ग को तोड़ेंगे, ये सब उनके प्रिय खिलवाड़ यानी उनके खेल थे। खिलवाड़ यानी खेल। महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। यहाँ पे ये भी बताया है कि वो भगवान को भी मानती थी और महाराष्ट्र की कुल देवी उनकी जो है वो आराध्य भवानी थी, उनको वो मानती थी। अब आगे हम ये वाला पैराग्राफ देखेंगे। <clears throat> हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बजी बधाई, खुशियाँ छाई झांसी में, सुभट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई झांसी में। तो यहाँ पे आ, उनकी शादी का वर्णन किया गया है। उन उनकी जो सगाई है वो झांसी में हुई, यानी झांसी के राना राजा जी थे, राजा थे, उनके साथ हुई। उनका नाम था गंगाधर राव, सभी लोगों को पता होगा। ब्याह हुआ, रानी बनाई, तो उनके साथ ब्याह हो गया तो वो jhansi की रानी कहलाई, क्योंकि झांसी के राजा के साथ उनका ब्याह हुआ था। और राजमहल में खूब खुशियाँ छा गई, खूब बधाइयाँ आ गई। जब रानी आती है शादी होकर तो राजमहल कैसे खुशियों से खिल उठता है, वैसा ही वहाँ पे हुआ। सुबट बुंदेलों की विरुदावली सी, लेकिन बुंदेलों के यहाँ से वो आई थी तो वहाँ पे जैसे विदाई होती है तो वैसे ही थोड़ा सा विदाई के समय कैसे सब लोग थोड़े से मायूस से हो जाते हैं, थोड़े दुखी से हो जाते हैं, वैसा। लेकिन वो अब झांसी में आ गई थी तो झांसी में बहुत खुशियाँ छा गई थी। और यहाँ पे नीचे इन्होंने बताया है, चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली भवानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। चित्रा ने अर्जुन को, यानी चित्रा और अर्जुन की जोड़ी और शिव और माता पार्वती जी यानी भवानी की जोड़ी जैसी उनकी जोड़ी बताई गई है। जैसे इन लोगों की जोड़ी है वैसे ही जो झांसी की रानी थी उनकी जोड़ी थी। आगे देखते हैं।
उदित हुआ सौभाग्य, मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। उदित हुआ सौभाग्य, यानी कि ऐसा लग रहा था जैसे सौभाग्य सा छा गया हो, और मुदित महलों में उजियाली छाई, यानी महलों में हर जगह उजियाली छा गई थी, हर जगह खुशियाँ छा गई थी, किंतु लेकिन कुछ दिन बाद ही काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई, यानी कि अब जो संकट के बादल, यानी कि काल गति, यानी जैसे मृत्यु और कुछ नेगेटिव होने वाला है, ऐसी चीज़ें काली घटा मतलब काली घटा घिर गई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियाँ कब भाई। भगवान भी कितना निर्दय था कि जिस हाथ में तीर होने चाहिए उस हाथ में चूड़ियाँ, जब मतलब शादी होके आई थी तो उसके हाथ में चूड़ियाँ थी, लेकिन भगवान को भी वो चूड़ियाँ नहीं भाई और रानी विधवा हो गई। विधवा होना मतलब उस उनके जो पति थे, मतलब जो राजा थे झांसी के गंगाधर राव, उनकी मृत्यु हो गई। तो पूरे महल में शोक सा छा गया। काली घटा घेर लाई, अब आप, आपको समझ आ गया होगा कि पूरे महल में शोक छा गया और रानी विधवा हो गई, उसकी चूड़ियाँ भी चली गईं, क्योंकि चूड़ियाँ तभी पहनते हैं जब सौभाग्य हो, यानी जब उसका पति होगा। अब उसका पति नहीं था तो उसकी चूड़ियाँ भी चली गईं। विधि को भी दया नहीं आई, यानी विधि को भी दया नहीं आई, यानी मतलब भगवान को भी दया नहीं आई। नी संतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी। नी संतान मतलब राजा जी और झांसी की जो रानी थी उनके कोई भी पुत्र या पुत्री यानी कोई भी संतान नहीं थी, तो रानी बेचारी शोक के समान हो गई थी, मतलब शोक में डूब गई थी वो। आगे देखते हैं। <clears throat> बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया, राज्य हड़प करने का उसने ये अच्छा अवसर पाया। अब बुझा दीप झांसी का, ऐसा क्यों बोला है? कौन सा दीप बुझा है यहाँ पे? झांसी का दीप बुझना यानी कि अब डलहौजी मन में हर्षा है। तो डलहौजी जो था वो एक अंग्रेज था, तो वो खुश क्यों हो गया? क्योंकि डलहौजी की नीति क्या थी, अगर आ, किसी राज्य में राजा अगर मर गया और उनके कोई भी संतान नहीं है, अगर उनके कोई संतान है तो राजा के मरने के बाद उस संतान को पूरा राज्य मिल जाता था, लेकिन अगर संतान नहीं है तो राज्य जो है वो डलहौजी हड़प लेता था, यानी छीन लेता था। तो वो मन में खुश हो गया, यस, कि राजा तो मर गए, इनके कोई पुत, इनके कोई संतान भी नहीं है। बुझा दीप यानी कि उनके जो घर का दीपक है वो बुझ गया है। तो उसने सोचा राज्य हड़प करने का उसने ये अच्छा अवसर पाया। उसने ये अच्छा अवसर सोचा कि अब मैं ये राज्य हड़प कर लेता हूँ।
फौरन फौजें भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया और उसने फौरन फौजें भेज दी अंग्रेज़ों की, जो फौज थी वो उसने भेज दी झांसी पर और अपने दुर्ग पर झंडा फहरा दिया उसने। लावारिश का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया और उसने सोचा कि ये तो लावारिश मर गए हैं, लावारिस मतलब जहाँ पे वारिस ना हो, यानी किसी की संतान ना हो, तो वो खुद संतान बन के आ गया और उसने झांसी का राज्य हड़प करने की सोची। अश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई बीरानी थी। अश्रुपूर्ण, अश्रु मतलब आँसू। अब रानी जो थी वो बहुत शोक में थी, बहुत दुखी थी, उसके आँख से आँसू बह रहे थे। जब उसने देखा कि झांसी बीरानी हो रही है, यानी झांसी हमसे छीनी जा रही है, दूर हो रही है, तो वो बहुत दुखी हुई। आगे पढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ। अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया, व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया। इसमें बताया अनुनय विनय यानी कि कोई भी विनती नहीं सुनते थे। कौन? विकट फिरंगी की माया, यानी जो अंग्रेज थे वो इतने ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा, क्या बोले उनको, शब्द भी नहीं मिल रहे हैं मुझे, कि इतने क्रूर टाइप के लोग थे कि वो किसी की विनती भी नहीं सुनते थे। और जब वो भारत आए थे तब वो व्यापारी थे, तो तब वो चाहते थे कि सब लोग उन पे दया करें, यहाँ रहने दें। लेकिन जब यहाँ पे उनको रहने दिया तो उन्होंने यहाँ पर ही अधिकार कर लिया। सोचिए, आपके देश में कोई आए, यहाँ पे अपनी शॉप खोले और फिर आपके ही देश पर कब्जा कर ले, तो आपको कितना क्रोध आएगा। डलहौजी ने पैर पसारे, अब तो पलट गई काया। अब डलहौजी ने जो है वो ये सोचा कि मैं अपने पैर पसार लूँ। पैर पसारना यानी अपना व्यापार फैलाना और अपनी जगह का विस्तार करना, अपने साम्राज्य का विस्तार करना। राजाओं नवाबों को भी उस, उसने पैरों ठुकराया और जो नवाब और राजा उसके साथ नहीं देते थे उनको वो पैरों ठुकरा देता था, यानी उनको वो ठुकरा कर आगे बढ़ जाता था, उनका राज्य छीन लेता था। रानी दासी बनी बनी ये दासी अब महारानी थी। अब रानी जो है वो दासी जैसी बन गई थी, तो ये दासी महारानी भी थी और महारानी दासी भी बन गई थी। तो आगे हम देखते हैं, छिनी राजधानी दिल्ली की, लिया लखनऊ बातों बात। इस वाला, ये वाला जो आपको पैराग्राफ दिख रहा है, इसमें उस, उस समय का ये बताया है कि कौन-कौन से राज्यों को हड़प लिया गया था। तो इसमें आपका दिल्ली आता है, आजकल जैसे दिल्ली बोलते हैं, दिल्ली, लखनऊ, पेशवा का बिठूर, नागपुर, उद-, उदयपुर, तंजौर, सतारा, कर्नाटक, सिंध, पंजाब, ब्रह्म, ये सारे जो क्षेत्र थे उन पर, उन पर वज्र निपात हुआ था, यानी उनको छीन लिया गया था, उन पे अटैक हुआ था।
बंगाल, मद्रास, इनकी भी यही कहानी थी। तो आप याद कर लेंगे कि कौन कौन से राज्यों और क्षेत्रों पर उस समय आक्रमण किया गया था या उनको हड़प लिया गया था, ठीक है? अब आगे देखते हैं हम। रानी रोई रनिवासों में बेगम गम से थी बेजार, उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार। अब आप लोगों को पता होगा कि जब उनके राज्य छीन लिए जाते थे, जब अंग्रेज़ जो है वो किसी राज्य को छीन लेते थे तो उनकी रानियाँ बचती थी, क्योंकि राजाओं को तो वो मार डालते थे। अब उनकी जो रानियाँ बचती थी उनको वो अपनी दासी जैसी बना लेते थे और उनके सारे कपड़ों को वो छीन लेते थे, अच्छे अच्छे कपड़ों को, और कलकत्ते के बाज़ार में बेचते थे वो। तो उससे उन्हें बहुत पैसा मिलता था और सरेआम नीलाम करते थे, मतलब बोली लगाते थे कि कौन ज़्यादा दामों में बेचे, मतलब खरीदेगा। जो सबसे ज़्यादा दाम में खरीदता था उसको वो देते थे। अंग्रेज़ों में, अंग्रेज़ों के अखबार जो चलते थे उस समय, जो न्यूज़पेपर चलते थे उसमें ये खबर छापते थे नीलामी की कि नागपुर के जेवर ले लो, ऐसा छापते थे वो अखबारों में कि नागपुर के जेवर ले लो और लखनऊ के नौ लखा हार, बहुत फेमस है वहाँ का नौ लखा हार, ठीक है, तो नौ लाख का हार यानी, तो उनको बेचते थे वो, और इस तरीके से वो उन रानियों की इज्जत को सरे आ, सरे बाजार में बेच देते थे। अब आगे पढ़ते हैं। यो पर्दों की इज्जत पर देश के हाथ बिकानी थी। ये वही जो मैंने अभी आपको बताया कि उनकी इज्जत सरेआम वो बेच देते थे। आगे पढ़ते हैं हम। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। यहाँ देखिए, कुटियों में थी विषम वेदना, इसका मतलब कुटियों यानी गरीब लोग जो थे, गरीबों के जो मकान थे या झोपड़ी थी, वहाँ पे भी कोई खुश नहीं था। गरीब लोग भी बहुत विषम वेदना में थे, यानी बहुत दुखी थे वो। महलों में भी बहुत ज़्यादा अपमान महसूस कर रही थी रानियाँ, राजा जो भी थे, और सैनिकों के मन में भी अब अपने पुरखों यानी अपने बड़े लोगों का अभिमान था कि उनके साथ ऐसा हो रहा है तो हमारे साथ भी होगा, तो उनके मन में भी बहुत क्रोध हो रहा था। नाना धुंधपंत धुंधु पंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान। नाना साहेब और ये धुंधु पंत, पेशवा, ये सब जो है अब सामान जुटाने लगे थे युद्ध के। इनको लग रहा था कि अब हमें अंग्रेजों से लड़ना ही होगा। बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। और बहन छबीली, छबीली किसे कहा था हमने? रानी लक्ष्मीबाई को, झांसी की रानी को। वो रणचंडी बन गई, यानी युद्ध में चंडी की तरह, जैसे माँ चंडी को आपने देखा होगा क्या अवतार होता है उनका, सबको, सारे राक्षसों को वो एक बार में ही मार देती है ना, देखा है सबने टीवी में, वैसे ही। तो उन्होंने वैसा वाला आह्वान किया।
हुआ यह, हुआ यज्ञ प्रारंभ उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी। सोई ज्योति जगानी यानी अभी तक तो लोग सो रहे थे, यानी कि बिल्कुल भी उनको फिक्र नहीं थी कि कैसे आज़ादी मिलेगी। लेकिन अब लोगों को लगने लगा था कि हाँ हमें आज़ादी चाहिए, सबको जगाना होगा हमें और एक यज्ञ प्रारंभ करना होगा, यानी कि हमें अब लड़ना होगा, युद्ध करना होगा। आगे देखते हैं हम। महलों ने दी आग झोपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतरतम से आई थी। तो यहाँ से ये इन्होंने बताया है कि महलों में भी, महल, झोपड़ी जहाँ भी हो, हर जगह से मतलब एक स्वतंत्रता की चिंगारी उड़ रही थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटें छाई थी। हर जगह युद्ध की लपटें छाई हुई थी, चाहे दिल्ली हो, चाहे लखनऊ हो या कहीं झांसी हो, मेरठ, कानपुर, पटना, हर जगह धूम मची हुई थी। हर जगह युद्ध का विश्वास था कि अब हमें लड़ना होगा। और यहाँ पे भी जबलपुर, कोल्हापुर, यहाँ पे भी हलचल हो रही थी। हर जगह पे हलचल होने लग गई थी अब। अब आगे देखते हैं। इस स्वतंत्रता महायुग, महायज्ञ में कई वीरवर आए काम, नाना धुंधु पंत तांतिया, चतुर अजीमुल्ला सरनाम। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम, भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। तो ये वाला जो पैराग्राफ है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका, क्योंकि इसमें जो है वो आपको किसके नाम बताए गए हैं, वीर सेनानियों के नाम बताए गए हैं, या जिन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों की तरह काम किया, स्वतंत्रता लाने में जिनका बहुत बड़ा योगदान है, उनके नाम दिए गए हैं। आप याद कर लेंगे, कॉपी में अलग से लिख लेंगे। इसमें देखिए ये ठाकुर कुंवर सिंह जो है वो सीहोर के ही हैं। आपने कुंवर चैन सिंह की छतरी भी देखी होगी। और अब आगे देखेंगे हम, इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वाकर आ पहुंचा आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ द्वंद्व आसमानों में। जख्मी होकर वाकर भागा उसे अजब हैरानी थी। अब इनकी गाथा छोड़ चले हम। अब झांसी के मैदानों की बात हम करते हैं। उस समय क्या हुआ था जब लक्ष्मीबाई मर्द बन गई थी मर्दानों में, मतलब जो सामने मर्द लोग थे उनके सामने मर्द बनी हुई थी। जब लेफ्टिनेंट वॉकर आया, लेफ्टिनेंट वॉकर यानी एक अंग्रेज़ का नाम है, वो जब पहुंचा अपनी सेना को लेकर तो हुआ द्वंद्व आसमानों में, जैसे आसमान में युद्ध हो रहा हो ऐसा लग रहा था, ऐसा प्रतीत हो रहा था। जब रानी ने तलवार खींची थी तो जख्मी हो गया वॉकर, यानी कि जो अंग्रेज़ आया था लड़ने वो जख्मी होकर गया। उसे अजब हैरानी थी कि ये कौन है भाई मर्दों जैसी जिसने मेरा काम तमाम कर दिया। वो भाग गया, सोचिए उसको भागने पर मजबूर कर दिया था। रानी लक्ष्मीबाई कितनी वीरांगना थी। आगे देखते हैं हम।
रानी बड़ी कालपी आई, करसों मील निरंतर पार, घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिधार। अब रानी जो है वो कालपी की तरफ़ बढ़ने लगी, यानी झांसी से आगे बढ़ने लगी। कालपी एक जगह का नाम है, करसों मील निरंतर पार, सौ मील निरंतर चलते चलते वो कालपी पहुँची थी। सोचिए, सौ मील निरंतर यानी बिना रुके सौ मील चलना कितना मुश्किल है। तो घोड़ा जो है वो थक गया, गिर गया भूमि पर और स्वर्ग तत्काल सिधार गया, यानी मृत्यु को प्राप्त हो गया। घोड़ा जो है वो मर गया। अब घोड़ा मरने से उनके आगे देखेंगे कि क्या होगा। यमुना तट पर अंग्रेज़ों ने फिर खाई रानी से हार। अब यमुना तट पर पहुँच चुके थे वो लोग और अंग्रेज़ों से फिर उनका युद्ध हुआ और फिर से उनको मुँह की खानी पड़ी, यानी हार का सामना करना पड़ा और अंग्रेज़ जो हैं वो भाग गए वहाँ से। और विजयी रानी आगे चल दी, किया किया ग्वालियर पर अधिकार। और झांसी से चलते चलते कालपी, फिर कालपी से वो ग्वालियर पहुँच गई और ग्वालियर पर उन्होंने अधिकार कर लिया। और लेकिन गंदी बात क्या थी उस समय कि जो ग्वालियर पे जिनका शासन था वो थे सिंधिया, और सिंधिया जी जो थे वो अंग्रेज़ों से मिले थे, उनके मित्र थे, तो उन्होंने राजधानी को छोड़ दिया, उनका साथ नहीं दिया। आगे देखते हैं हम। विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिराई थी, अब के जनरल स्मिथ सन्मुख था, उसने मुँह की खाई थी। और रानी को विजय पर विजय मिल रही थी, अंग्रेजों की सेना लेकिन फिर आ गई थी, फिर उन्होंने घेर लिया था रानी को। और इस समय कौन था सामने? जनरल स्मिथ, ये भी एक अंग्रेज था, तो उसने भी मुँह की खाई, यानी वो भी हार कर उसे भागना पड़ा। काना और मदरा सखियाँ रानी के संग आई थी। यहाँ पे ये बताया गया है कि सिर्फ झांसी की रानी ही नहीं बल्कि और भी महिलाएँ उसकी साथी थी जो मर्दों की तरह उसके साथ लड़ रही थी। जैसे काना और मदरा उसकी सखियों के नाम हैं, कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में, तो आप याद रखेंगे। युद्ध क्षेत्रों में, युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भी भारी मार मचाई थी। उसकी जो दोस्त थी, सहेली थी, उन्होंने भी उसका पूरा साथ दिया था। पर पीछे ह्यूरोज आ गया, लेकिन अभी वो लड़ ही रही थी कि पीछे से ह्यूरोज आ गया। ह्यूरोज भी एक अंग्रेज था। हाय घिरी अब रानी थी, अब तो रानी चारों तरफ से घिर गई थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार। फिर भी रानी ने अपना साहस नहीं छोड़ा और वो सबको मारती काटती हुई सैन्य के पार यानी सेना के पार पहुँच गई। और किंतु सामने नाला आ गया। लेकिन सबसे गलत चीज़ जो उस समय हुई कि सामने इतना बड़ा नाला आ गया, यह संकट विषम अपार, यानी ये संकट जो था वो बहुत बहुत ही मुश्किल संकट था, क्योंकि अगर उसका पुराना घोड़ा होता तो शायद वो नाला पार भी कर लेता, लेकिन घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था।
अब लेकिन क्योंकि पुराना घोड़ा उनका मर चुका था, ये घोड़ा नया था, उसको इतना आइडिया नहीं था, वो अड़ गया और वो चला नहीं और इतने में पीछे से फिर से सवार आ गए और उन्होंने अटैक कर दिया। रानी एक थी, शत्रु बहुतेरे, बहुतेरे यानी बहुत सारे शत्रु थे, होने लगे वार पर वार। और जो उनके शत्रु थे उन्होंने वार पे वार करने लगे, क्योंकि वो नाले के बीच में फंस गई थी, वो उस साइड नहीं जा पाई थी। घायल होकर गिरी सिंघनी। यहाँ सिंघनी की उपमा दी गई है, मतलब शेरनी बताया गया है, शेर की तरह वो, शेरनी की तरह बहुत ही ज़्यादा वीरांगना थी वो, लेकिन लास्ट में वो घायल हो गई क्योंकि उन्हें वीर गति पानी थी, वीर गति को प्राप्त हो गई। जब वीर लोग या वीरांगनाएं मरती हैं तो उन्हें मरना नहीं कहते, उन्हें बोलते हैं वीर गति को प्राप्त होना, यानी वीर हो जाना हमेशा के लिए। अब आगे देखेंगे। <clears throat> रानी गई सिधार चिता, अब उसकी दिव्य सवारी थी। अब रानी जो है वो स्वर्ग सिधार गई थी, यानी मृत्यु को प्राप्त हो गई थी, वीर गति को प्राप्त हो गई थी। अब चिता ही उनकी दिव्य सवारी थी। मिला तेज से तेज, यहाँ मिला तेज से तेज क्यों बोला है? एक तेज जो है वो रानी जी का तेज था, जो झांसी की रानी का तेज था मुख पर या पूरी बॉडी पर जो तेज था उनका, और एक तेज यानी जो मृत्यु का तेज होता है या जो आत्मा का तेज होता है, वो दोनों एक दूसरे से मिल गई थी, क्योंकि तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। उन्हें सच में तेज मिलना ही चाहिए था। अभी कुल तेईस की थी, सोचिए आप कितनी कम उम्र की थी, तेईस यानी ट्वेंटी थ्री उम्र की थी सिर्फ वो। मनुज नहीं अवतारी थी, मनुज यानी मनुष्य नहीं थी, वो अवतारी थी, जैसे भगवान ने उनको अवतरित किया हो, उन्हें हमारे लिए ही भेजा हो। हमको जीवित करने आई वन स्वतंत्रता नारी थी, हमको जीवित कर गई और खुद चली गई, स्वतंत्रता हमें दिला गई, दिखा गई पथ सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, और हमें एक रास्ता दिखा गई और ये भी सिखा गई जो उन्हें सिखाना था। आगे बढ़ते हैं हम, ये लास्ट पैराग्राफ है हमारा। जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, यह तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। उन्होंने अब हम लोग बोल रहे हैं, या जो कवित्री हैं वो बोल रही हैं हमारी तरफ से कि रानी आप जाइए, हम सब आपके कृतज्ञ रहेंगे, यानी हम सब आपका एहसान मानेंगे, आपने जो हमारे लिए किया है, हमारे लिए जो बलिदान किया है, हमें स्वतंत्रता दिलवाई है। होवे चुप इतिहास लगे, सच्चाई को चाहे फांसी, चाहे लोग सच्चाई को माने या ना माने, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। अब चाहे कोई झांसी को मिटा भी दे, लेकिन आपने जिस सच्चाई से लड़ा उसको हम हमेशा याद रखेंगे। तेरा स्मारक तू ही होगी, और आपका तो स्मारक भी बनवाने की ज़रूरत नहीं, आप खुद ही एक स्मारक थी।
तो खुद अमिट निशानी थी। आप खुद में ही एक अमिट निशानी थी जिसे हम मिटा नहीं सकते। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा रचित ये कविता, इसका अर्थ मैंने समझा दिया है। आप फिर से एक बार अच्छे से वीडियो देखेंगे, समझेंगे और कहीं पे भी अगर कुछ दिक्कत आती है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है, ओके चिल्ड्रन।